इस video में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप Amazon से OnePlus Nord C two Lite खरीद सकते हैं EMI पर। यानी कि दोस्तों आप Nord C to को किस्तों पर कैसे खरीद सकते हैं, इसका पूरा प्रोसेस क्या होता है, ये जानने के लिए इस video को आखिरी तक देखिएगा। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर भी पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम Amazon पर सर्च कर लेते हैं OnePlus Nord C two Lite. तो ये दोस्तों यहाँ पर आ चुका है। तो जोन से कलर में आपको पसंद है वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो मुझे ब्लैक कलर में पसंद है, मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर आने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों ये कौन सा वेरिएंट है। ये दोस्तों इसकी जो रैम है वो छः जी बी है और स्टोरेज एक सौ अट्ठाईस जी बी। नीचे दो कलर ऑप्शन दिए गए हैं, जोन सा कलर आपको पसंद है वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इसकी डिटेल दी गई है, देख सकते हैं आप ये कितने का है मोबाइल और कितने दिन के अंदर डिलीवरी हो जाएगी। तो यहाँ पर EMI वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जहाँ से आप इसकी EMI की डिटेल ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपके जो है सामने क्रेडिट कार्ड आ जाएंगे सारे बैंकों के। तो जैसे कि मेरा एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है, मैं इस पर सिलेक्ट कर दूंगा। सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने एक EMI का चार्ट बना हुआ आ जाएगा। पहला जो ऑप्शन है नो कॉस्ट EMI का, इसमें दोस्तों तीन महीने की EMI अवेलेबल है। छः हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये है दोस्तों इसकी EMI हर महीने की। और दोस्तों चार सौ पैंतीस रुपये का आपको इसमें डिस्काउंट भी मिल रहा है और आपके मोबाइल की कीमत हो जाएगी आठ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसमें दोस्तों कोई भी आपको अलग चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। नीचे आ जाते हैं स्टैंडर्ड प्लान पर। यहाँ पर दोस्तों जो पहली EMI है देख सकते हैं छः महीने की है, वो है बत्तीस सौ कुछ रुपए की। और यहाँ पर दोस्तों सात सौ कुछ रुपए का आपको जो है इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा आपकी जो मोबाइल की कीमत है उससे अलग। और फिर आपके मोबाइल की कीमत उन्नीस हज़ार सात सौ बयासी रुपये हो जाएगी। और ऐसे ही दोस्तों आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, जैसे कि बारह महीने की ये EMI है, ये सत्रह सौ पंद्रह रुपये की है और इस पर पंद्रह सौ रुपये का दोस्तों इंटरेस्ट रेट लग रहा है, यानी कि हमारे मोबाइल की कीमत से अलग। और यहाँ पर पूरे मोबाइल की कीमत हो जाएगी बीस हज़ार पाँच सौ कुछ रुपये। तो ये देख सकते हैं दोस्तों आपको इंटरेस्ट रेट भी बढ़ जाएगा अगर आप टाइम बढ़ा देते हैं EMI का। तो जैसे कि मैं दोस्तों ये तीन महीने वाली EMI सिलेक्ट करना चाहता हूँ, यानी कि इस मर में लेना चाहता हूँ, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सिंपली जो है अपने बैक आना है और बाय now के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा दोस्तों सिलेक्ट पेमेंट मेथड कि आप पेमेंट कैसे करना चाहते हैं। नीचे ऑप्शन दिया गया है, सबसे पहला ऑप्शन है अदर यूपीआई ऐप्स, आप यूपीआई के ऐप से पेमेंट कर सकते हैं। नीचे ऑप्शन दिया गया है जैसे कि डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और एटीएम कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। फिर इसके नीचे नेट बैंकिंग और सबसे लास्ट में आ जाता है EMI जिस पर हमें लेना है। EMI पर सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको, ऐड ए न्यू कार्ड पर क्लिक कर दीजिए, एंटर your card detail पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको अपना जो क्रेडिट कार्ड का नाम है वो डालना है, जो आपका नाम है उसमें, फिर क्रेडिट कार्ड का नंबर और वैलिडिटी।
एंटर your detail पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। अब आपको मैं बताता हूँ कि अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी मोबाइल ऑर्डर करते हैं तो आपके स्टार्टिंग में कितने पैसे कट होंगे। तो दोस्तों आपको जो है पूरे पैसे देने पड़ेंगे, भले ही आप EMI पर क्यों ना खरीद रहे हो। पूरे पैसे कट हो जाने के बाद वे दोस्तों आठ दिन के अंदर EMI में कन्वर्ट हो जाते हैं और वे दोस्तों क्रेडिट कार्ड के अंदर ही ब्लॉक हो जाते हैं, आप उनको निकाल नहीं सकते। उनसे दोस्तों सिर्फ आपकी EMI जो है कट होती रहती है। तो इस तरीके से दोस्तों आप Amazon से EMI पर कोई भी मोबाइल बाय कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।